ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मेश रासी वालू भगवान भी हैरान है यह देखकर अब आपको 19 जून से 25 जून याने किन 7 दिनों में अब तक की सबसे बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है ज्यादोस्तो यूँ कहें कि अब रातो रात आपकी किसमत पलटने वाली है ज्यादोस्तो भगवान शूरदेव के असिरवास से आपके लिए 19 जून से 25 जून याने कि 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है ज्यादोस्तो इन 7 दिनों में आपको अब तक की सबसे बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा जा दोस्तों वे बड़ी खुसकबरियां कौन कौन सी हैं जो आपको इन साथ दिनों में भगवान शुरेदेव के आशिरवाद से मिलने वाली हैं और आप ये किसमत रात और रात पलटने वाली हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें तो कि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पपूर्णे रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो को आगर शुरू करें सबसे पहले इस वीडियो को एक लाइक जरू करें कमेंट स्बोक्स में जैश शुरेदेव अवश्च लिख को लेकर कुछ शकारात्मक यात्रा का प्लान बनेगा जो आर्थिक रूप से आप के लिए बहुती लाबदाएक साबित होगी शंतान संबंदी किसी विशेश कारे के संपन होने से आपको राहत महसूस होगी तथा कारे को उर्जा के साथ पूरा करने का आपका जजबा भी बना रहेगा दोस्तो इस समय परिवारिक वातावरन अनुशासित तता शकारात्मक रहेगा किसी सदस्य के विवासमंदी अच्छा प्रस्ताब भी आ सकता है दोस्तो आप अपने कारे को योजना बद वे उचित तरीके से क्रम बद करके निपटाते चलें अवस्ये ही आपक दोस्तो साथ साथ कुछ समय से चली आ रही समस्या रिष्टेदारों वे परिवार के लोगों के सयोग से हल होगी जिसकी वजह से आप अपने आपको बहुत ही अधिक तनाव मुक्त महसूस करेंगे दोस्तो साथ साथ विदेश में जाकर अध्यन करने के लिए प्रियासरत विध्यारतियों को अल्प प्रियास से ही सफलता मिल जाएगी दोस्तों साती सात आप महसूस करेंगे कि किसी भी विपरीत परिस्तिती में आपका पूरा परिवार कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़ा है इसलिए अपने परिवार को प्रात्मिक्ता पर रखना आपके लिए आवशक है घर के बड़े बुजुर्ग तथा वरिष्ट के साथ भी कुछ समय व्यतित करना घर के माहुल को और अधिक खुसनमा बनाएगा इसलिए घर के बड़े बुजुर्गों के साथ और वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आप अपना अवश्य ही व्यतित करें दोस्तों परिवार के सदस्यों को आप से कुछ करने के लिए भी उत्तम है आर्थिक इस्तिती को मजबूत करने में अपना पूरा ध्यान के इंद्रित रखें दोस्तों साथिसाथ आप अधिकतर समय आत्म मंथन तथा एकांत वातावरण में व्यतित करने का प्लान करेंगे इससे आपको काफी उल्यनों से निजाद पाने संबंदी हल प्राप्थ होंगे तथा अपने अंदर एप्रतियासित संतोस वे उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तों साथिसाथ यह समय फिजूल खर्ची पर नियंतर करना आपके लिए आवश्चक है रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी आँख मूंद कर अव हेलना करने से आपको नुकसान हो सकता है विद्यहरती तथा युवा वर्ग हास परियास तथा मरोरंजन संबंदित व्यवसाय के कारों में पढ़कर अपने केरियर के साथ समझोता ना करें घर में अचानक ही कुछ रिष्टेदारों के आने से व्यवस्ता थोड़ी बि भुजनाई बनेंगी परन्तु आप चिंता ना करें यह धीरे धीरे आसानी से चुकता भी हो जाएगा किसी नजदी की मित्र के साथ गलत फैमियां उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि संबंद खराव होने जैसी इस्तितिया ही आप उत्पन होने ना दें व्यवसायक उतल पु जैसे परिवार के सदस्यों के खर्चों में भी कटोती आपको करनी पड़ सकती है जिससे बच्चे कुछ उदास हो सकते हैं इसलिए इस समय किसी पर भी अती विश्वास आपकी हानी का कारण बन सकता है शावदान रहें साथिसात रुपे पैसे के मामलों में मी किसी पर समय रिष्टेदारों के साथ धन संबंदी लेन देन करने से आपसी संबंदों में भी खटास उत्पन हो सकती हैं कि रोध और आवेग में चलते कैई बार बनता बनता काम अंतिम चरण में अटक जाएगा इसलिए धहरें और सैयम से आपको काम लेने की आवश्यक्ता है दोस्तो साथिसाथ आप अपने परिवार की जडूतों को नजर अन्दाज ना करें आपका अपना कोई नजदी की मित्र ही जलन की भावना से कोई योजना या फिर साजिस रच सकता है दोस्तो साथे साथ यह समय धनके निवेस संबंदी निर्णे में काफी सोच विचार और पूरी जांच पड़तार कर लेने की आपको आवश्यक्ता है अन्यता आपको भारी हानी हो सकती है शाफधान रहें दोस्तो बात करें आपके लव लाइफ की तो यह समय पती पतिनी के बीच चली आ रही गलत फैमियां और मत बेद समाप्थ होंगे तता परिवारिक माहुल उन्हें सुकद हो जाएगा परिवारिक वातावरण सुकद बना रहेगा घर के सवी सदस्यों का आपसी तालमेल घर में शकारत्मक उरजा को व्याप्त रखेगा साति सात जीवन साती के साथ संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी युवावर्ग प्रेम प्रशंग तता सोसल मीडिया में अपना समय व्यार्थ ना करें घर का वातावरण सुखद रहेगा किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको खुसी और नई उरजब प्रदान करेगी दोस्तो यह समय घर में शुक शांती का वाता वनड़ रहेगा प्रेम संबंदों को परिवारिक शुकरती मिलने से मन में उमंग व्यखुसी रहेगी दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो यह समय आपकी उदारता तथा म्रदू भासी स्ववभाब से वेपारिक संबंद और अधिक अच्छे बनेंगे परन्तु अपने प्रोडेक्ट की क्वाल्टी को लेकर और अधिक बहतर करना आपके लिए अति आवशक है अपने कागजाद वे दस्तावेज संबंदी फाइलें बहुती समाल कर रखें कोई व्यक्ति इनका दुरुप योग कर सकता है दोस्तो यह समय वेपार में विस्तार की योजनाओं पर आप अधिक गंभीरता से काम लें माल बनाने के साथ साथ उसकी गुणवत्ता पर भी आपको अधिक ध्यान देनी की आवशकता है मार्कटिंग तथा जन संपर्क का दाइरा और अधिक विस्तिर्ट करने में अपना ध्यान आप केंद्रित रखें नौकरी में ते लक्षों को सरलता वे सुगंता के साथ आप हासिल कर पाएंगे दोस्तों साती सात यह समय आप वेवसाई के विस्तार संबंदी योजनाओं पर पुन विचार अवश्य करें कोई भी छोटे बड़े निर्णे लेते समय किसी का मार्क दर्सन वे सला आप अवश्य लें ओरडर पूरा करने के चक्कर में कौल्टी के साथ समझोता आप ना करें नौकरी में अधिकारियों वे सरक्रमियों के साथ संबंद आपके अच्छे बनेंगे दोस्तों नौकरी और वेपार में परिस्तितियां सावान रहेंगी कोई नया प्रोजेक्ट आरंब भी हो सकता है परन्तु बाहरी व्यक्ति पर भरोसा आप ना करें किसी भी प्रकार की समस्या को घर के बड़ी बुजुर्गों वे वरिष्ट की सला द्वारा सुल्जाने की आप कोशिस करें दोस्तो नोकरी वेपार वेक कारोबार में कुछ थो वे महत्पपूर्ण निन्ने लेने संबंदित योजनाए भी बनेंगी और इनका पेरणाम भी आपको अच्छा प्राप्त होगा प्रॉपर्टी से संबंदित वेवसाय में जल्दी ही आपकी कोई बड़ी डील लग सकती है दोस्तो साथिसाथ यह समय नोकरी में लक्षे वे टारगेट को पूरा करने का दवा भी बना रहेगा जिसका आपको बहुती डट कर सामना करना है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय यत्रा के दोरान अपने खानपान वे दवाईयों का विशेस आप द्यान रखें वर्तमान वातावरण की वज़े से अपना बचाव रखना आपके लिए अति आवश्क है दोस्तो स्वास्त कुछ कमजोर रहेगा जोडों में दर्द जैसा कष्ट रह सकता है बादी वाले तथा गरिष्ट बहुजन का आप सेवन ना करें इस से बचें संतुलित आहार के साथ साथ वयाम और योगा जैसी सकती है साथ धन रही